पंजाब में बहुजन समाज पार्टी और शिरोमणि अकाली दल के गठबंधन से विरोधी बौखलाए, बौखलाहट में दिया बेबुनियाद बयान। जी हां दोस्तों, मैं हूं इंजीनियर स्नेहा और आप देख रहे हैं the think. अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। हमारे वीडियोस को लाइक करें, कमेंट करके अपनी प्रतिक्रिया दें और अपने दोस्त रिश्तेदारों में शेयर करना ना भूलें। साथियों, आज हम बात कर रहे थे पंजाब के अंदर जो बहुजन समाज पार्टी और शिरोमणि अकाली दल का गठबंधन हुआ है, उस गठबंधन को देखते हुए कई विरोधी खेमे में जो है वो हलचलें मची हुई है। आपको बता दें कि Aam Admi Party दिल्ली के साथ साथ पंजाब में पैर पसारने का काम कर रही थी, लेकिन इस गठबंधन ने उनके सपने जो है वो चूर चूर कर दिए। आपको बता दें कि इस गठबंधन के कारण Aam Admi Party की जो है वो नींद उड़ चुकी है और अब वो इस बौखलाहट में अजीबोगरीब बयान जो है वो सामने आ रहे हैं, उनके अजीबोगरीब बयान सामने आ रहा है। आपको बता दें कि Aam Admi Party के प्रवक्ता raghaw chaddha, इन्होंने तो अजीब अजीब बयान दे दिया है। आइए सुनते हैं उन्होंने क्या कहा।
पंजाब में एक मूवी चल रही है, उस मूवी के डायरेक्टर हैं प्रधानमंत्री मोदी, वजीर आजम मोदी, और उस मूवी के किरदार एक्टर है बीएसपी और अकाली दल। ये दोनों लीड एक्टर्स हैं और डायरेक्टर के कहने पर इन दोनों एक्टर्स के बीच जुगलबंदी करवाई जा रही है। कहने का मतलब है कि मोदी जी के कहने पे, मोदी जी के इशारे पे और मोदी जी की वजह से बसपा और अकाली दल का ये गठबंधन हुआ है। बसपा और अकाली दल तो कठपुतलियां हैं, उनकी डोर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के हाथों में है। बीएसपी वो पार्टी है जो आज पार्लियामेंट में तो बीजेपी का साथ देती है, बीजेपी की भाषा बोलती है, उसके साथ साथ किसको टिकट देनी है ये भी बीजेपी से पूछ के करती है, किस पार्टी के नेता से बात करनी है ये भी बीजेपी से पूछ के करती है, यहाँ तक कि कौन से जिले में कौन से हलके में अपना दफ्तर खोलना है उसका भी अप्रूवल बीएसपी मोदी जी से और उनके कार्यालय से लेती है।
आपको बता दें कि पंजाब के अंदर बहुजन समाज पार्टी और शिरोमणि अकाली दल के एक साथ आने से सबसे ज्यादा नुकसान में अगर कोई है तो वो कांग्रेस है और Aam Admi Party है। दोनों के दोनों जो है वो चारों खाने चित होने के लिए तैयार बैठी हुए हैं, क्योंकि बहुजन समाज पार्टी और शिरोमणि अकाली दल जो है वो एक साथ आ चुके हैं। ऐसे में Aam Admi Party जो है अब वो बहुजन समाज पार्टी और शिरोमणि अकाली दल पर अनर्गल आरोप लगा रही है। आरोप प्रत्यारोप का जो है दौर अब उन्होंने शुरू कर दिया है। आपको ये बात बता दें कि जो Aam Admi Party अपने आप को संविधान प्रेमी होने का दावा करती है, ये वही Aam Admi Party है और Aam Admi Party के वही अरविंद केजरीवाल है जिन्होंने एक आंदोलन छेड़ा था इंडिया अगेंस्ट रिजर्वेशन। तो इस रिजर्वेशन के विरोधी आंदोलन चलाने वाले यह अरविंद केजरीवाल आज संविधान प्रेमी बन रहे हैं। आपको बता दें कि इनकी जो जड़ें हैं वो कहीं ना कहीं आरएसएस के साथ मिली हुई है और ऐसे में वो दूसरी पार्टी मतलब बहुजन समाज पार्टी हो या फिर शिरोमणि अकाली दल हो, इनके ऊपर बीजेपी के साथ जो संबंध है ऐसा बताने का जो काम है, ऐसा झूठा प्रचार करने का काम जो है वो Aam Admi Party के प्रवक्ता कर रहे हैं। इनके बयानबाजी से, इनके इस विवादित और झूठे बयानबाजी से बहुजन समाज ने सतर्क रहना चाहिए। ऐसे में आपको बता दें कि बहुजन समाज पार्टी और शिरोमणि अकाली दल का 1996 में एक पहले गठबंधन हुआ था और ऐसे में 13 लोकसभा सीटों में से 11 लोकसभा सीटों पर यह गठबंधन ने विजय प्राप्त किया था और इसके वजह से, इन गठबंधन की वजह से वहां कांग्रेस का जो है वो सुपड़ा साफ हो चुका था और ये इतिहास अब कांग्रेस भी जानती है और यही इतिहास Aam Admi Party भी जानती है। और आपको बता दें कि जब यह गठबंधन हुआ था 1996 में, तब मान्यवर कांशीराम साहब जो कि बहुजन समाज पार्टी के संस्थापक है, संस्थापक अध्यक्ष है, वो होशियारपुर से सांसद भी बने थे। आपको बता दें कि अब Aam Admi Party जो है वो इस बात से घबरा गई है। 1996 का जो दौर है वो अब वापस आ चुका है। अब उनको लग रहा है कि हम जो काम करना चाहते थे, हम जो पैर पसारने का जो काम कर रहे थे, अब यहाँ पर पॉसिबल नहीं हो पाएगा और इसीलिए अब उनकी घबराहट जो है वो जायज़ है। और अब वो अपने घबराहट में अजीबोगरीब बयान जो है वो सामने आ रहे हैं, क्योंकि वो जानते हैं शिरोमणि अकाली दल और बहुजन समाज पार्टी जब एक साथ आती है तो सफलता के कदम चूमती है और जो इतिहास है वो बदलने का काम करने वाली है। और इसीलिए कांग्रेस हो या Aam Admi Party आए दिन उल्टे सीधे बयानबाजी जो है वो जारी कर रहे हैं। इस संदर्भ में आप क्या सोचते हैं, पंजाब के अंदर बहुजन समाज पार्टी और शिरोमणि अकाली दल के गठबंधन को लेकर आपके क्या विचार है, कमेंट करके जरूर बताएं। बने रहे the think पर। जय भीम, जय भारत।
बहुजन विचारधारा को घर घर तक पहुंचाने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और बेल आइकन की घंटी दबाना ना भूलें।